Hello class 12th, welcome to learn with ZENITH GURU. मैं हूं निकी पंडित और हम कर रहे थे NCERT की रीडिंग। लास्ट टाइम हमने बैटरी के बारे में पढ़ा था और वहां पे हमने कहाँ पे छोड़ा था? प्राइमरी बैटरी। ठीक है, आज हम सेकेंडरी बैटरी से स्टार्ट करेंगे। फटाफट से स्टार्ट करते हैं फिर। तो यहां से हमें करना है सेकेंडरी बैटरी से, right? Wait, hmm, secondary batteries. A secondary cell after use can be recharged by passing current through it in the opposite direction so that it can be used again. जब हमने प्राइमरी बैटरी पढ़ा था तो वहां पे हमने देखा था कि हम प्राइमरी बैटरी को रीयूज नहीं कर सकते हैं। क्या होगा, उसके अंदर की जो सेल रिएक्शन होगी वो एक बार खत्म हो जाएगी तो हमें उसे फेंकना पड़ेगा, वापस से हम उसको रिचार्ज नहीं कर सकते हैं। बट वहीं अगर हम सेकेंडरी बैटरी की बात करें तो सेकेंडरी बैटरी में क्या होता है, हम बार बार से उसको रिचार्ज कर सकते हैं। ठीक है, किससे? इलेक्ट्रिसिटी पास करके। जैसे कि हम अपने फ़ोन को चार्ज करते हैं तो वो कैसे चार्ज होता है, आपने पूरे दिन फ़ोन यूज़ किया, ठीक है, जो कि करते ही होंगे, तो क्या होगा, पूरे दिन फ़ोन यूज़ करने के बाद जो आपका फ़ोन है वो ड्रेन आउट हो जाता होगा। फिर आप क्या करते हो, शाम को उसको चार्ज में लगा देते हो, फिर अगले दिन वही आपका प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। तो वो क्या है, सेकेंडरी बैटरी का एग्जाम्पल हो जाएगा। Okay, a good secondary cell can undergo a large number of discharging and charging cycles. जो एक अच्छा सेकेंडरी बैटरी होता है वो क्या होता है कि उसको हम बहुत टाइम बाद, बहुत टाइम बाद उसको रीयूज कर सकते हैं, हमें बहुत टाइम बाद उसको रिचार्ज कर सकते हैं। ठीक है, the most important secondary cell is lead storage battery, commonly used in automobiles and inverters. यहाँ पे किसकी बात करेंगे हम सेकेंडरी बैटरीज में? लेड स्टोरेज बैटरी की, जो कि कहाँ पे यूज किया जाता है, ऑटोमोबाइल्स में यूज किया जाता है, यानी कि कार्स वगैरह में यूज किया जाता है और इन्वर्टर्स वगैरह में यूज किया जाता है। It consist of lead anode and a grid of lead packed with a lead dioxide PbO2 as a cathode. यहाँ पे एनोड पे लेड लगा हुआ है, वहीं कैथोड पे लेड डाइऑक्साइड अटैच है। और 38% solution of sulphuric acid is used as an electrolyte. ये important लाइन है, यहाँ से एमसीक्यू के भी क्वेश्चन आ सकते हैं। ठीक है, कि जो लेड स्टोरेज बैटरी है उसमें जो परसेंटेज कॉम्पोजिशन होता है, कितना percent H two S O four present है, तो वहां पे आंसर क्या हो जाएगा, 38% सोल्यूशन प्रेजेंट होता है एच टू एस ओ फोर का लेड स्टोरेज बैटरी में। Okay, The cell reactions when a battery is in use are given below. जब हम बैटरी को यूज कर रहे हैं उस वक्त cell रिएक्शन क्या होगा ये जानेंगे। जैसे कि हम सबको पता है कि एनोड पे क्या लगा हुआ है, लेड लगा हुआ है। ऊपर ही हमने देख लिया था कि एनोड पे लेड है, ठीक है। लेड का रिएक्शन किसके साथ कराया है, SO4 2 negative यानी कि H2SO4 के साथ। फिर हमें क्या मिलेगा, PbSO4 और 2 इलेक्ट्रॉन यहाँ से रिलीज हो जाएगा। एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है। ऑक्सीडेशन का मतलब होता है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पे 2 इलेक्ट्रॉन का लॉस हो रहा है। सेम वही अगर हम बात करें कैथोड की, तो कैथोड पे क्या लगा हुआ है, लेड डाइऑक्साइड अटैच है। तो लेड डाइऑक्साइड किसके साथ रिएक्ट करेगा, क्योंकि उसके अंदर किसका सोल्यूशन है, H2SO4 का सोल्यूशन है, तो लेड डाइऑक्साइड भी H2SO4 के साथ ही रिएक्ट करेगा। प्लस 4 हाइड्रोजन, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे भी 2 इलेक्ट्रॉन ये गेन करेगा, 2 इलेक्ट्रॉन गेन करके बना रहा है PbSO4 plus 2H2O। The overall cell reaction consisting of cathode and anode reaction is, और जब हम हमें ओवरऑल रिएक्शन लिखना होता है हम क्या करते हैं, जो भी चीजें कट रही होती है लेफ्ट हैंड साइड की चीजें सेकंड रिएक्शन के राइट हैंड से कट जाता है, ठीक है। और हम क्या करते हैं कि जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसको इक्वल करने की कोशिश करते हैं, देन उसको कट कर देते हैं। तो क्योंकि यहाँ पे ऊपर भी 2 इलेक्ट्रॉन है, नीचे भी 2 इलेक्ट्रॉन है, तो हमें इलेक्ट्रॉन इक्वल करने की जरूरत नहीं है, ये डायरेक्टली कट जाएगा। तो इस वाले इलेक्ट्रॉन से क्या हो जाएगा, ये वाले इलेक्ट्रॉन कट जाएगा। देखो ये वाला इलेक्ट्रॉन है हमारा राइट हैंड साइड, वहीं ये वाला इलेक्ट्रॉन लिखा हुआ है लेफ्ट हैंड साइड, तो कट जाएगा। अगर दोनों right right hand side right hand side ही होते तो हमें उसको ऐड करना पड़ता, ठीक है। अपोजिट साइड वाले ही कर सकते हैं। और क्या हमें दिख रहा है, देखो जैसे कि PbSO4 और यहाँ पे भी PbSO4 है, तो ये दोनों राइट हैंड साइड पे है, तो इन दोनों को कट नहीं कर सकते हम, इन दोनों को लिखना ही पड़ेगा ऐड करके। तो ओवरऑल रिएक्शन यहाँ से हमें क्या देखने के लिए मिला है, Pb plus PbO2 plus 2H2O। देखो 2H2SO4, एक H S2SO4 यहाँ पे है, एक H2SO4 यहाँ पे है, ठीक है। 2 नेगेटिव किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पे हाइड्रोजन को रिप्रेजेंट कर रहा है। या तो आप डायरेक्टली H2SO4 लिख दो, या तो आप क्या लिख सकते हो, SO4 2 negative, okay. तो SO4 2 negative, SO4 2 negative will give you 2H2SO4। और यहाँ पे हमें क्या है, PbSO4 and PbSO4 will give you 2PbSO4, और यहाँ पे 2H2O है। क्लियर है इतना? On charging the battery the reaction is reversed and PbSO4 on anode and cathode is converted into Pb and PbO2 respectively. देखो अभी ये cell रिएक्शन कब था, जब हम cell का यूज कर रहे हैं, तो ये रिएक्शन हो रहा है। जब ये रिएक्शन होगा तो ही हम cell का यूज कर पाएंगे। लेकिन जब हम cell को यूज नहीं कर रहे होते, जब हम बैटरी को यूज नहीं कर रहे होते हैं, वो खुद को रिचार्ज करता है, तो प्रोसेस उल्टा हो जाता है। यानी कि अभी यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड चीजें जा रही हैं। जब बैटरी रेस्ट पे होता है वो क्या करता है, वेट, हम्म, जब बैटरी रेस्ट पे होगा मतलब जब उसका यूज नहीं कर रहे होंगे, वो खुद को रिचार्ज कर रहा होगा, तो रिएक्शन उल्टा हो जाएगा, ठीक है। ये है लेड स्टोरेज बैटरी, यहाँ पे क्या है, 38% sulphuric acid solution, okay. Another important secondary cell is nickel cadmium cell. दूसरा सेकेंडरी cell क्या है, निकल कैडमियम cell है। Figure 2.11, which has longer life than the lead storage cell but more expensive to manufacture. क्या है जो यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं, निकल कैडमियम cell, ये जो लेड स्टोरेज cell है उससे क्या है, एक्सपेंसिव है, ठीक है। और क्या है, which has a longer life than lead storage, और उससे ज़्यादा लॉन्गर लाइफ भी, एक्सपेंसिव होगा तो लॉन्गर लाइफ होगी, अच्छा होगा ही होगा, ठीक है। बोलते हैं ना महँगी चीज़ें अच्छी होती है, लंबे टाइम तक चलती है, ठीक है। तो कुछ ऐसा ही है यहाँ पे भी। We shall not go into a detail of working of the cell and the electrode reaction during charging and discharging. The overall reaction during discharging is, यहाँ पे जब डिस्चार्ज हो रहा है, ठीक है, डिस्चार्ज हो रहा है तो मतलब उसको हम वापस से रिचार्ज करेंगे, तो डिस्चार्ज के टाइम पे क्या होता है कि वो रिएक्शन यूज हो रहा है, तो हम डिस्चार्जिंग वाला क्या देखेंगे, रिएक्शन देखेंगे। यहाँ पे क्या है, कैडमियम है, ठीक है, NiOH का whole twice, whole thrice will give cadmium oxide plus two NiOH का whole twice plus H two O. ये डिस्चार्जिंग का रिएक्शन है, ओवरऑल रिएक्शन। अब फ्यूल cell, इसके बाद आता है निकल कैडमियम के बाद आता है फ्यूल cell. फ्यूल cell क्या है? Production of electricity by thermal plant is not a very efficient method and, and is a major source of pollution. In such plants, the chemical energy, heat of combustion or fossil fuel, coal, gas or oil is first used for converting water into high pressure steam. This is, this is then used to run a turbine to produce electricity. देखो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी का फॉर्मेशन बता रहे हैं कि हम वाटर की हेल्प से कैसे इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करते हैं। ये बात आप सबने सुनी होगी, टर्बाइन को जब बहुत तेज से क्या करते हैं, टर्बाइन जब बहुत तेज से मूव करता है और बहुत हाइट से वाटर को उस पर फॉल किया जाता है तो क्या बनता है, इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन होता है। Okay, we know that a galvanic cell directly convert chemical energy into electrical electricity. हमें पता है कि galvaniccell में क्या होता है कि chemical energy directly electrical energy में चीज़ें कन्वर्ट हो जाती है एंड इट्स हाईली इफिशिएंट, और ये बहुत ज़्यादा इफिशिएंट है। जो ऊपर वाला मेथड था पानी से इलेक्ट्रिसिटी बनाने वाला, वो इतना ज़्यादा इफिशिएंट नहीं था, प्लस वो टाइम टेकिंग भी था, ठीक है। लेकिन जो galvaniccell का हम यूज़ करते हैं तो इसमें क्या है कि ये इफेक्टिव मेथड है हमारा। It is now possible to make such cell in which reactants are fed continuously, feed continuously to the electrodes and the product are removed continuously from the electrolyte compartment. Galvanic cell that are designed to convert the energy of combustion of fuel like hydrogen, methane, methanol, etc. directly into the electrical energy are called fuel cell. इसमें क्या है, फ्यूल cell क्या होता है, तो देखो यहाँ पे दिया हुआ है कि ऐसा galvanic cell, galvanic cell that are design to convert, ऐसा galvaniccell डिजाइन किया गया है जो कन्वर्ट करता है किसको, energy of combustion, combustion energy को किसमें कन्वर्ट कर देता है, लाइक हाइड्रोजन, मीथेन, मिथेनॉल, और डायरेक्टली उसको कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिसिटी में, ठीक है, यानी कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, तो उसको हम बोलते हैं फ्यूल cell. अब फ्यूल cell के अंदर भी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, देखो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा कि इसका हम यूज़ कहाँ करते हैं। जैसे कि ये फ्यूल cell है, ठीक है, तो इसमें हमने दो गैसेस डाली, कौन कौन सी, एक साइड से हाइड्रोजन गैस गई है, एक साइड से ऑक्सीजन गैस गया है, बीच में होता है हमारा हॉट KOH, ठीक है, उसकी हेल्प से यहाँ पे क्या होता है, वाटर प्रोड्यूस होता है, तो ये पानी बनाने के काम भी आता है। देखेंगे इसको हम। One of the most successful fuel cell used in the reaction of hydrogen with oxygen to form water. ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है और बहुत इफेक्टिव मेथड है कि हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस की हेल्प से हम यहाँ पे वाटर बना रहे हैं। बट ये काम कहाँ पे आएगा, ठीक है, जो एस्ट्रोनॉट्स वगैरह होते हैं जो स्पेस में जाते हैं, तो स्पेस में जाते वक्त वो इतना ज़्यादा अपने साथ पानी कैरी नहीं कर सकते, ठीक है, बट अगर वो तीन महीने छः महीने के लिए रहने जा रहे हैं तो उनको सफिशिएंट अमाउंट में वाटर तो चाहिए, तो वो इसकी हेल्प से क्या कर सकते हैं, वहाँ पे पानी को प्रोड्यूस कर सकते हैं, पानी को बना सकते हैं, जो कि डिफरेंट पर्पसेस के लिए वो यूज़ कर सकते हैं। Okay, The cell was used for providing electrical power in the Apollo space program. The water vapor produced during the reactions were condensed and added to the drinking water supply for an astronaut. In the cell, hydrogen and oxygen are bubbled through the porous carbon electrode into concentrated aqueous sodium hydroxide solution. यहाँ पे sodium hydroxide solution दे रखा है, आप potassium hydroxide solution भी ले सकते हो, तो NaOH और KOH, ठीक है। Catalyst like finely divided platinum or palladium metal are incorporated into the electrodes for increasing the rate of electrodes reaction and the electrode reaction are, और इसका reaction क्या है, जहाँ पे हमें हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है उसका रिएक्शन देखते हैं। यहाँ पे क्या है देखो, कैथोड के साइड पे क्या होता है, रिडक्शन होता है, एनोड पे होता है ऑक्सीडेशन। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन में इसने लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन कर लिया, वहीं रिडक्शन में गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ है। और ओवरऑल रिएक्शन हमें क्या देखने के लिए मिल रहा है कि हमने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को ऐड करके वाटर बना लिया है। Okay, The cell runs continuously as a lo-, as long as the reactant are supplied. और ये cell कब तक तक काम करता रहेगा जब तक हम रिएक्टेंट प्रोवाइड कर रहे हैं। Fuel cell produce electricity with an efficiency of about 70%. जो फ्यूल cell है वो इलेक्ट्रिसिटी भी प्रोड्यूस कर रहा है कितना, about 70% if we compare to the thermal plant. जो ऊपर हमने देखा था कि थर्मल प्लांट यानी कि वाटर की हेल्प से कैसे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रहा है, तो उससे ज़्यादा इफेक्टिव है फ्यूल cell. तो फ्यूल cell के हमने दो काम देखे, एक तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहा है, दूसरा पानी भी बना रहा है वो। Uh, to the thermal plants whose efficiency, thermal plant whose efficiency is about 40%. There has been tremendous progress in the development of new electrode. Efficiency is about 40% और उसकी एफिशिएंसी कितनी होती है, 40% होती है थर्मल वाले की। वही जो हम फ्यूल cell बनाते हैं उसकी एफिशिएंसी 70% होती है। There has been tremendous progress in the development of the new electrode materials, better catalyst and electrolytes for increasing the efficiency of the fuel cell. These have been used in the automobiles on an experiments basis. Fuel cell are pollution free and in view of their future importance, a variety of fuel cell has been fabricated and tried. जो हमने देखा था कि जो थर्मल वाला, थर्मल प्लांट वाला प्रोसेस था वो बहुत ही ज़्यादा पॉल्यूटिंग भी था और उसकी जो एफिशिएंसी थी वो सिर्फ 40% ही थी, लेकिन जो फ्यूल cell है उसकी एफिशिएंसी 70% है और वो पॉल्यूटिंग भी नहीं है, ठीक है, वो पोल्यूशन क्रिएट नहीं करता है। तो ये बेटर एफिशिएंसी शो कर रहा है as compare to thermal plant. अब इसके बाद आता है कोरोजन, ठीक है। कोरोजन आप सबको पता है क्या होता है कोरोजन। देखो, जब भी मेटल्स जो है वो डिटोरिएट होना स्टार्ट कर देते हैं, जब वो ऑक्सीडाइज होना स्टार्ट कर देते हैं या फिर जब वो वाटर और ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आते हैं, ठीक है, तो हमने देखा वो धीरे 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 खराब होने लग जाते हैं। बट ये एक दिन का काम नहीं है, फिर दो दिन का काम नहीं है। पता चले कि आप मेटल को क्या करो, बाहर रख दो एक दो दिन के लिए, फिर आप अगले दिन बोलो कि अरे ये तो ख़राब हो गया, तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। मेटल को डिटोरिएट होने के लिए, ख़राब होने के लिए कम से कम तीन से छः महीने चाहिए होते हैं। ये एक लॉन्ग प्रोसेस होता है, ठीक है। तो कोरोजन वही है कि जब मेटल ख़राब होने लग जाता है, जब मेटल में जंग लग जाता है, तो हम उसको बोलते हैं कि वो कोरोड हो चुका है, यानी कि कोरोजन हो चुका है उसका। लेकिन कोरोजन के साथ ही साथ एक और टर्म आता है, वो टर्म क्या है, रस्टिंग। तो अब क्या कोरोजन और रस्टिंग दोनों एक है या फिर दोनों अलग-अलग होता है? तो इसके बीच में बहुत छोटा सा डिफरेंस है। वो छोटा सा डिफरेंस क्या है कि जब हम अदर मेटल्स की बात करते हैं तो हम कोरोजन वर्ड यूज़ करते हैं, लेकिन जब हम स्पेसिफिकली आयरन की बात करते हैं तब हम वहाँ पे क्या करते हैं, आयरन के केस में हम रस्टिंग का यूज़ करते हैं। हम बोलते हैं कि आयरन को, आयरन में रस्ट लग गया है, ठीक है। आयरन को छोड़ के बाकी सबकी अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पे हम कोरोजन टर्म का यूज़ करेंगे। क्लियर है? तो corrosion slowly coated the surface of metallic object with the oxides और other salts of the metal. क्या है कि जब हमारे पास जो मेटल होता है उसके ऊपर एक सरफेस आ जाती है ऑक्साइड की, सल्फाइड की या फिर और दूसरी गैसेस की, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं corrosion. The rusting of iron, tarnishing of silver, development of green coating on a copper and bronze are some of the examples of corrosion. It caused enormous damage to the buildings, bridge, ships and to all objects made of metal, especially that of iron. देखो, अब हमारे आसपास इतनी सारी चीज़ें हैं जो मेटल की मिलके बनी है। इवन हमारे घरों में भी जो 40 टू 50% चीज़ें ऐसी होती हैं जो मेटल की मिलके बनी होती है, जैसे कि डोर हो गया, विंडोज़ वगैरह हो गए, उस पर जो जाल लगे होते हैं वो सब मेटल का ही होता है, ठीक है। तो वो हमेशा बाहर में ही तो रहता है, खुले में रहता है, तो उसके ख़राब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। जो ब्रिजेस वगैरह हो गए, जो बाहर रेलिंग्स वगैरह होती हैं, वो भी सब बहुत सारी चीज़ें मेटल की मिलके बनी होती हैं। ज़रूरी नहीं है कि वो आयरन ही हो, ठीक है, वो एल्यूमिनियम, कोबाल्ट, कॉपर किसी भी चीज़ का हो सकता है, दूसरे मेटल का हो सकता है, लेकिन ख़राब तो वो भी हो रहे हैं ना एयर और वाटर की प्रेजेंस में, ठीक है। तो इसकी वजह से, रस्टिंग, कोरोजन की वजह से हमें हर साल बहुत नुकसान झेलना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि एक बार अगर मेटल ख़राब हो जाता है तो वापस से हम उसको रिगेन नहीं कर सकते, वापस से हम उसको ठीक नहीं कर सकते। एक बार ख़राब हो गया तो मतलब वो ख़राब हो गया। Okay, we lo-, we lose crores of rupees every year on account of corrosion. Corrosion की वजह से करोड़ों रुपए का नुकसान हो जाता है। In corrosion, a metal is oxidized by loss of electron or to oxygen and formation of oxides. Corrosion of iron, commonly known as rusting, occur in presence of water and air. किसकी presence में होता है? Water and air की presence में होता है corrosion. The chemistry of corrosion is a quite complex, but it may be considered essentially as an electrochemical phenomena. As the particular spot, at a particular spot of an object made of iron, oxidation takes place and that spots behave as an anode and we can write the reaction. यहाँ पे हम क्या देखेंगे कि रस्टिंग कैसे हो रहा है, एनोड पे क्या है, कैथोड पे क्या है, क्योंकि यहाँ पे तो ऑक्सीडेशन है और ऑक्सीडेशन में एनोड कैथोड दोनों आएगा, तो हम चेक करेंगे कि कहाँ पे एनोड है, एनोड पे क्या हो रहा है, कैथोड पे क्या हो रहा है। देखो एनोड पे हमें पता है ऑक्सीडेशन होता है, ऑक्सीडेशन में क्या होता है कि लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। तो आयरन है एनोड पे, आयरन ने क्या किया, अपने यहाँ पे चार इलेक्ट्रॉन दे दिए, क्योंकि एक पे टू प्लस, अ, चार्ज होता है, तो यहाँ पे दो आयरन, दो मोल्स लिए हमने आयरन के, इसलिए फोर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव आ रहा है। Electron release at anodic spot move through the metal and go to the another spot on the metal and reduce oxygen in the presence of hydrogen. और दूसरे स्पॉट में क्या हो रहा है कि ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके, ठीक है, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके क्या कर रहा है, खुद का ऑक्सीडेशन कर रहा है। Okay, uh, which is believed as available, uh, as available from H2CO3 formed due to the dissolution of the carbon dioxide from air into water. Hydrogen ion in water may also be available, available due to the dissolution of the other acidic oxides from the atmosphere, and the spots behave as a cathode with the reaction. यहाँ पे क्या है, देखो अभी यहाँ पे जंग लग, लग रहा है, चाहे वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करे चाहे वो वाटर के साथ रिएक्ट करे, दोनों के कांटेक्ट में ही जो मेटल है वो कोरोड हो जाता है, ठीक है, यानी कि उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है। ऑक्सीडेशन क्या होता है, गेन ऑफ ऑक्सीजन। तो यहाँ पे ऑक्सीजन का गेन कर रही है, O two plus H positive, four electron यहाँ से लूज कर दिया, ठीक है, और ये क्या बन गया, ये वाटर बन गया, ये हमारे एनवायरनमेंट में है, ठीक है। फिर ओवरऑल रिएक्शन क्या होगा, ऊपर जो Fe वाला था और यहाँ पे तो Fe plus O two will plus four H positive will give two F E two positive plus two H two O. The ferrous ion are further oxidized by atmospheric oxygen. जो फेरस आयन बनेगा यहाँ पे बना है वो क्या हो रहा है, फर्दर ऑक्सीडाइज हो रहा है किसकी प्रेजेंस में, एटमॉस्फेयर की प्रेजेंस में। Ferric ion which come out as a rust, rusting का क्या फॉर्मूला होता है, F E two O three dot X moles of water, right, और जनरली टू मोल्स ऑफ वाटर हम मान लेते हैं। यहाँ पे देखो ferric oxide plus X moles of water and with the further production of hydrogen ions. Prevention of corrosion is of prime importance. अब हमें पता है कि हर साल हमें करोड़ों रुपए का नुकसान झेलना पड़ रहा है, किसकी वजह से, कोरोजन की वजह से। तो अब हमें इसको रोकना चाहिए ताकि हर साल हमारा इतना नुकसान ना हो। कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, हमें प्रिवेंट करना पड़ेगा मेटल्स को। तो अब हम देखेंगे कि प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि आप आपके घर में जो मेटल्स की चीज़ें हैं, जो आपका ग्रिल है, जो आपकी विंडोज़ है, वो हर साल बदल रही हैं, ऐसा है क्या? अगर होगा तो बताना, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं होता है।
हर साल क्या है, हम नहीं विंडोज चेंज करवाते हैं, हम डोर चेंज नहीं करवाते, इवन हम क्या करते हैं उसे पेंट करवाते हैं, वो हर साल होता है, इवन दो साल के बाद भी करा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि अगर हमने मेटल पे एक बार कोट लगा दिया तो वो प्रिवेंट कर सकता है रस्टिंग से, ठीक है, वो हमें बचा सकता है, वो लोहे को बचा सकता है जंग लगने से। इसीलिए हमें हर साल अपने घर के दरवाजे या फिर खिड़कियों को चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ओके, बट फिर भी बहुत लॉस हो जाता है। It not only saves money but also help in preventing accidents such as bridge collapse और failure of a key components due to the corrosion. One of the simplest method of preventing corrosion to prevent the surface of the metallic object to come in contact with the atmosphere. हमें पता है कि कोरोजन कैसे होता है। अगर एक मेटल है तो इस मेटल की सरफेस पे जब ऑक्सीजन या फिर वाटर आके रिएक्ट करता है और यहाँ पे रिएक्शन होता है तो मेटल धीरे धीरे वो क्या करता है, ऑक्सीजन वाटर उस मेटल को खाने लग जाते हैं, धीरे धीरे उसको खा खा के खा खा के पाउडर की फॉर्म में कर देते हैं। तो मान लो कि अगर ब्रिज में जंग लग गया, ब्रिज में से तो लाखों लोग डेली निकलते हैं, ठीक है, वो धीरे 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 कमज़ोर होते चले जाएगा और लाखों लोगों की जान जा सकती है। तो इतना बड़ा अगर कुछ एक्सीडेंट हो जाए या फिर कुछ हो जाए तो उससे बचाने के लिए हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, ठीक है। अब ज़रूरी नहीं कि हम हर साल ब्रिज बनवाते रहें, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, उसको बनने में उतना टाइम लग जाएगा, फिर लोग जाएंगे आएंगे कैसे। तो उसका हमें एक ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन ढूंढना पड़ेगा। वो हमने ढूंढा कि मेटल के ऊपर हम एक कोट लगा देते हैं जिससे वाटर और ऑक्सीजन डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में आए ही ना मेटल के, तो हमारा जो मेटल है वो रस्ट होने से बच जाएगा, ठीक है। This can be done by the covering of the surface with the paint और बाय सम केमिकल्स. या तो हम पेंट की हेल्प से, अ, उसको कवर कर दें, ठीक है, या फिर दूसरे केमिकल की हेल्प से हम कवर कर दें, bisphenol. Another simple method is to cover the surface by the metal. और दूसरा क्या है, पहला हमने पेंट देखा, ठीक है, कि पेंट या फिर केमिकल, केमिकल में क्या है, बिस्फेनॉल, इनकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, रस्टिंग होने से बचा सकते हैं, कोरोजन होने से बचा सकते हैं। दूसरा क्या है कि हम कोटिंग कर दें, किसकी कोटिंग कर दें, मेटल्स की कोटिंग कर दें, यानी कि टिन या फिर जिंक की कोटिंग कर दें, तो उससे क्या होगा, है ना, अगर हमने मेटल की कोटिंग कर दी, हमारे पास ऑलरेडी हमें मेटल को बचाना है और सोचो हम मेटल की कोटिंग कर रहे हैं, तो फिर ये कैसे होगा। तो ज़रा सोचो हम किस मेटल को बचा रहे हैं, पहले तो ध्यान में ये रखो, हमें बचाना है ब्रिज को। ब्रिज अगर मान लो आयरन से मिलके बना है तो हम उसके ऊपर चाहे किसी की भी कोटिंग कर ले, हमारा मेन मोटिव होना चाहिए कि हमें आयरन को किसी भी हाल में बचाना है, ठीक है, ताकि वो ब्रिज ना टूट जाए। तो मान लो कि यही है, ये आपका ब्रिज है, ठीक है, ये ब्रिज है, हमें इसको बचाना है, इसके ऊपर या तो हम टिन की कोटिंग कर दें या तो हम जिंक की कोटिंग कर दें। अब दोनों की कोटिंग करने से होगा क्या, ये जानते हैं। अगर मैंने एक ब्रिज पे, ठीक है, जिंक की कोटिंग कर दी, तो अगर आपको रिएक्टिविटी सीरीज थोड़ी सी भी याद होगी, ठीक है, जो कि नहीं होगी, ठीक है, अगर आपको रिएक्टिविटी सीरीज याद है तो उसमें क्या देखा था हमने कि जो हाईली रिएक्टिव एलिमेंट होते हैं वो लीस्ट रिएक्टिव एलिमेंट को डिस्प्लेस कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो जिंक है, Zn is highly reactive if we compare zinc to iron. तो अगर मैंने क्या किया, हमने आयरन, ये जो लोहे का ब्रिज था उस पर हमने जिंक की कोटिंग कर दी। अब जब भी इस पे ऑक्सीजन और वाटर आएंगे, क्योंकि जिंक ज्यादा रिएक्टिव है आयरन से, तो मॉइस्चर जो होगा वो सबसे पहले किसके साथ रिएक्ट करना पसंद करेगा, जिंक के साथ। वो आयरन को, वो आयरन पे अटैक करेगा ही नहीं, क्योंकि जिंक तो ज़्यादा रिएक्टिव है। तो अगर पूरे ब्रिज में थोड़ा सा भी कोटिंग बच जाता है जिंक का, तो मॉइस्चर सबसे पहले कोशिश करते हैं कि वो जिंक को ख़त्म करे, क्योंकि zinc is more reactive than iron. ठीक है, तो इससे हमारा क्या हो जाएगा, जो आयरन है, जो मेटल है जिसको हम बचाने की कोशिश कर रहे हैं, वो हमारा बच जाएगा। ठीक है, दूसरा क्या है, हम टिन की कोटिंग कर दें। अब टिन क्या है, tin is least reactive if we compare tin to iron. तो क्या होगा, अब यहाँ पे मैंने टिन की कोटिंग कर दी तो टिन लीस्ट रिएक्टिव है, तो ये ऑक्सीजन और वाटर के साथ रिएक्ट ही करना पसंद नहीं करेगा। ठीक है, तो ये भी हमारे आयरन को बचा सकता है। लेकिन अगर कहीं से भी टिन की परत हट गई, ठीक है, क्योंकि आयरन ज़्यादा रिएक्टिव है, और अगर मॉइस्चर्स को आयरन दिख गया तो वो टिन को छोड़ के पहले आयरन पे ही अटैक करेगा और फिर जो भी ब्रिज है जिस पे भी हमने कोटिंग की है वो खराब होने के चांसेस हो सकते हैं। तो सबसे बेस्ट मेथड जो है वो क्या है, गैल्वनाइजेशन है, यानी कि जिंक की कोटिंग करने को हम बोलते हैं गैल्वनाइजेशन। क्लियर है? Uh, in the inert or the react to save the object, an electrochemical method is to provide a sacrificial electrode of another metals like magnesium, zinc, etc., which corrode itself but save the object. वो क्या करते हैं, ये खुद को कोरोड कर लेते हैं, बट जिस भी ऑब्जेक्ट को हमें बचाना होता है उसको हम इसकी हेल्प से बचा लेते हैं। ओके ओके, अब चैप्टर तो हमारा खत्म हो गया, हमने NCERT की रीडिंग भी कर ली है। नेक्स्ट क्लास में क्या करेंगे, इसके क्वेश्चन आंसर बच रहे हैं, ये Intext Question आंसर और एक सॉल्ड एग्जाम्पल बच रहा है, वो हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। बाकी हमारा चैप्टर फिनिश है, हम थर्ड चैप्टर पे बढ़ जाएंगे जो कि है केमिकल काइनेटिक। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.